देखो, बहुत सारे बच्चे ना स्टैटिक्स के लिए वीडियो बनाए करके कमेंट किए थे, तो मैंने कहा चलो आप लोग के लिए एक आध वीडियो बना दिया जाए, क्योंकि ऑलरेडी आप पास हो सके अच्छे नंबर से। इसके लिए जितनी वीडियो आपके लिए चाहिए ज़रूरी, वो सब मैंने पहले ही बना दिया है। बस आपको करना क्या है, इस तरह से चैनल के अंदर विजिट कर लेना है, ठीक है। देखो, कई बच्चे ने चैनल तो सब्सक्राइब किया होगा, ठीक है। ऐसे मेरा चैनल दिखाएगा ना, चैनल के अंदर इस तरह से विजिट करना। विजिट करने के बाद आपको ये जो पहला इंटरफेस दिख रहा है, इसमें प्लेलिस्ट लिखा है कहीं पर, देखो ये यहाँ पर लाइव प्लेलिस्ट ये सब दिख रहा है ना। तो प्लेलिस्ट में क्लिक करो, नीचे आओ। आप लोग सेकेंड ईयर के छात्र हो, आपको स्टैटिक्स के वीडियो देखना है, क्योंकि आपका कल स्टैटिक्स का एग्जाम है, खास करके बिलासपुर यूनिवर्सिटी में, और आने वाले समय में सभी यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम, आ, ये अलग-अलग टाइम पे होना है। तो जो भी सेकेंड ईयर में स्टैटिक्स देखना चाहते हैं, स्टैटिक्स का ये वाला प्लेलिस्ट में आना है। देखो क्या क्या चीज़ें आपके लिए ज़रूरी है मैं वो बता दूं, आप अगर स्टैटिक्स का एग्ज़ाम दिलाने वाले हो तो। देखो, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए आपका यूनिट वन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, टू इंपॉर्टेंट है, थ्री इंपॉर्टेंट है। ये तीन आप बहुत अच्छे से बना सकते हैं, बहुत ईजी भी हैं और आपको इसमें पूरा पैंतालीस नंबर मिल जाएगा। लास्ट के दो यूनिट अगर आप चाहें तो थ्योरी लिख सकते हैं, दो थ्योरी बना करके आप उसमें लगभग तीस का टारगेट रख सकते हैं, तो दोनों मिला के आपके सेवेंटी फाइव आराम से हो जाते हैं, ठीक है। अब जो आपको ये तीन यूनिट है उसमें क्या पढ़ना है वो जान लो। आपको पहले यूनिट में आपको पढ़ना है माध्य, माध्यिका और बहुलक, ठीक है, जिसको आप जेड से दर्शाते हैं। मीन मीडन वैल्यू करके, ये मीन मीडन करके जो क्वेश्चन होते हैं ना, इंग्लिश मीडियम के छात्र भी देख सकते हैं। यहाँ पर ये जो वीडियोस है जो टॉप में आपको दिख रहे हैं, ये सेकेंड, ये फर्स्ट, ठीक है, ये सब आपके माध्य माध्यिका बहुलक के हैं, जिसमें हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए प्रॉपर हिंदी में लिखा हूँ, इंग्लिश मीडियम के छात्रों के लिए प्रॉपर इंग्लिश में भी लिख के मैं बताया हूँ, है ना। अलग-अलग वीडियोस हैं जिसमें आप किसी में माध्यिका, किसी में बहुलक, किसी में माध्य माध्यिका बहुलक सब एक साथ सीख सकते हैं, ठीक है। तो ये सब वीडियो आपको देखना है यूनिट वन का क्वेश्चन बनाने के लिए। ये कहाँ तक है? ये वहाँ तक है जहाँ तक आपको मिडन मिड ये सब दिख रहा है, मोर, है ना, तो वहाँ तक के हैं। देखो कुछ क्वेश्चन में एक साथ पंद्रह नंबर के लिए आता है, इसमें माध्य माध्यिका बहुलक तीनों पूछता है। तो ये मैंने लिखा है माध्य माध्यक बहुलक बोलिए। ऐसे क्वेश्चन को बनाना आपको आना चाहिए, तो ये सब वीडियो आपके लिए है। ऊपर से लेकर के यहाँ तक के जितने वीडियो आपने देखा ये सब आपके लिए है। कई बार मैं लाइव आकर के वीडियो बनाता हूँ तो ऐसा लाइव लिखा रहता है, ठीक है। इसके बाद आपका यूनिट टू आता है, जिसमें आप, अ, चतुर्थक विचलन, गुणांक प्रमाप विचलन सीखते हैं, और थ्री में आप सीखते हैं स्पेयरमैन के कोटि अंतर रीति। तो ये जिस समय इंटरनल हो रहा था कई बच्चों ने मुझसे मांगा था, तो देखिए छः महीने पहले मैंने इसको बना दिया है, छः महीने पहले। देखो एग्ज़ाम की तैयारी ना अभी एग्ज़ाम से दस दिन, चार दिन, दो दिन पहले नहीं होता, आपको पहले से करना होता है, लगभग पाँच से छः महीने पहले। उस समय मैं कंटिन्यू वीडियो बनाया हूँ, आप देख सकते हो। सारे वीडियो लगभग छः महीने पहले कंटिन्यू डाले गए थे, ये देख सकते हैं। और उस समय तो आप बिल्कुल न तो पुस्तक लेते न आपको मतलब था पढ़ाई से। अब अभी आप लोग को वीडियो पे वीडियो चाहिए, तो चलो भाई कोई बात नहीं, जब जागो तब सवेरा। तो ये यूनिट थ्री को कवर करता है, है ना। आगे ध्यान देना, यूनिट टू का ये वीडियो है जिसमें मैंने यूनिट टू लिखा भी है, ये आप देख सकते हैं। इसमें आपको स्टैटिक्स वगैरह सिखाया होगा, तो इसको ध्यान देना। माध्यिका और चतुर्थक विचलन बिल्कुल सेम है, ठीक है। हाँ, ये कार्ल पियर्सन की रीति, ये भी यूनिट थ्री का है, तो इसको भी देख लेना, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व किया था, इसमें उसको देख लेना। और हम्म, कार्ल पियर्सन की रीति कई बार एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, तो ये जिसमें कार्ल पियर्सन लिखा है, कोटि अंतर लिखा है, इनको पढ़ लेना, ये सब ऑप्शन में आने वाले क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। अब निर्देशांक आपका यूनिट फोर होता है, तो ये आपके यूनिट फोर को कवर करता है। इसके वीडियो पाँच महीने पहले ही बन चुके हैं, है ना। तो आप इसको देख करके निर्देशांक सीख सकते हैं। ये आपका यूनिट फोर है, इसमें मैंने इंपॉर्टेंट थ्योरी भी बताया, प्रैक्टिकल भी बताया है कि किन प्रैक्टिकल्स को बना के आप पास हो सकते हैं, किन थ्योरीज को पढ़ के आप पास हो सकते हैं। ये जितने वीडियो आपको यहाँ पर दिख रहे हैं ना, ये सब आपके लिए है, ठीक है। इनको पढ़िए, इनके वीडियोस देखिए, इनके क्वेश्चन बनाइए। हाँ, यूनिट थ्री में टू में कई बार ये जो कार्ल पियर्सन का बावले विषमता गुणांक इनका जो पूछा जाता है ना, ये कुछ यूनिक चीज़ है जो कभी-कभी किसी किसी यूनिवर्सिटी के द्वारा पूछी जाती है। लास्ट में मैंने देखा था कि दुर्ग के यूनिवर्सिटी में इनके क्वेश्चन पूछ दिए गए थे, उन बच्चों ने पूछा था, तो मैंने कहा चलो इन पर भी वीडियो बना दूँ, क्योंकि ये बेसिक टॉपिक से थोड़ा डिफरेंट है, अलग हैं और ये कभी-कभी आते हैं। और इस साल मैंने फर्स्ट ईयर में देखा कि कुछ यूनिक क्वेश्चन दिया जा रहा है, तो हो सकता है आप लोग को भी दे दे, इसलिए मैंने इन पर वीडियो बनाई है। इस पर आपको कहीं वीडियो नहीं मिलेगा तो आप मेरे चैनल में देख के अच्छे से सीख सकते हैं। चार सौ दो सौ व्यूज़ हैं और आप लोग एक हज़ार से ज़्यादा बच्चे थे पहले जो सब्सक्राइब किए थे, लेकिन सेकेंड ईयर में व्यूज़ देखो कितने कम हैं, इसलिए मैं सेकेंड ईयर की वीडियो भी ज़्यादा नहीं बना रहा था।
आप हमारा केस लड़ेंगे दीदी? हमारी क्लाइंट को लगता है कि उनको साठ परसेंट से ज़्यादा मार्क्स आने चाहिए थे।
चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, इसके बाद यूनिट वन में ना कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन है जिसमें ना आ, कुछ कुछ अमाउंट गायब रहते हैं, कुछ कुछ राशि गायब रहती है।
माध्य माध्यिका बहुलक में, ठीक है, मिडन मैन मोर में। तो ये अज्ञात राशि का क्वेश्चन कैसे बनेंगे, ये वो टॉपिक्स हैं, इन सभी को आपको देखना है, ठीक है। एग्जाम में क्या क्या आ सकते हैं टॉप फाइव क्वेश्चन, ये भी मैंने इस पर वीडियो बना दिया है। तो कई लोग जैसे एमपी क्वेश्चन पूछते हो ना, तो वो सब उनको देख लो, ठीक है। जिनको सिर्फ पास होना है उनके लिए वीडियो बनाया था कि सिर्फ पास कैसे होंगे, आप देख सकते हैं। इस पर भी बहुत कम व्यूज़ है, इन सबको आपको देखो। पचहत्तर में पचहत्तर जिनको लाना है, टॉप करना है, उनके लिए वीडियो बना हुआ है। तो ये पूरा जो स्टैटिक्स का प्लेलिस्ट है ना, ये आप सभी के लिए, इसमें आपको इंपॉर्टेंट अनइम्पॉर्टेंट सब कुछ पता चल जाएगा और जितना आपके लिए ज़रूरी है मैंने बना दिया है। इस पर मैंने आप पचहत्तर में पचहत्तर कैसे ला सकते हैं सारे टॉपिक बताया है। आप मिनिमम तीस से पैंतालीस नंबर कैसे ला सकते हैं वो भी बताया है। और एक ऑन एन एवरेज हो, हर बच्चा चाहता है कि कम से कम चार क्वेश्चन ठीक से बन जाए, जिससे आपका साठ नंबर का टारगेट रहे। तो उस पर मैंने लगभग जो चार यूनिट के लिए आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो सब मैंने बताया है। बाकी देखो, सीखो और बल्ले बल्ले, बाय बाय, ठीक है। सीखो, वीडियो को लाइक करो, दोस्तों में शेयर करो।